हेलो फ्रेंड्स, हम बनाने जा रहे हैं भटूरे। ये भटूरे के लिए हमने ढाई सौ ग्राम मैदा ले ली है। अब इसमें हम बीच में जगह बना लेंगे थोड़ी सी, और अब इसमें हम डाल लेंगे दही, फ्रेश दही, एक कटोरी, छोटी कटोरी। और ये डाल दिया है हमने चीनी, ये बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, ये हमने एक एक चम्मच लिए है। एक चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चम्मच बेकिंग सोडा और दो चम्मच हमने लिए सूजी, ये स्वाद अनुसार नमक। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे बीच में ही। पहले दही के साथ चीनी, बेकिंग पाउडर ये मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल। जो भी आप ऑयल खाते हो वही ऑयल आप डाल सकते हैं, सरसों का, रिफाइंड जो भी यूज करते हैं। ये दो चम्मच ऑयल हमने डाल लिया। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मैश करेंगे, मिक्स करके अच्छे से। अब ये देखो सा अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसमें हम गुनगुना पानी लेंगे और हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी डालते जाएंगे और इसको गूंथते जाएंगे। जैसे हम आटा लगाते हैं वैसे ही हमें इसका डो तैयार करना है और हमें डो बिल्कुल सॉफ्ट डो तैयार करना है, जिससे कि हमारे भटूरे अच्छे फूले फूले और सॉफ्ट बने। इसको हम धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और ऐसे गूंथते जाएंगे। ये देखिए हमारा डो लगभग तैयार हो गया है। अब इसको हम थोड़ा सा ऑयल लेके और इसको कम से कम दो तीन मिनट के लिए और ऐसे ही गूँथेंगे अच्छे से, ताकि इसमें लोच लगाने से ये अच्छे से मिक्स हो जाता है और लोच जितना हम लोच लगाएंगे उतना ही परफेक्ट हमारे भटूरे बनेंगे। अब मैंने इनको अच्छे से लोच लगा रही हूँ। इसको अच्छे से दो तीन मिनट के लिए लगाते रहिए। ये देखिए हमारा डो एकदम सॉफ्ट और बिल्कुल मुलायम सॉफ्ट सा तैयार हो गया है। अब हम थोड़ा सा ऑयल और लेंगे और इस ऑयल को लेके इसके ऊपर चारों तरफ अच्छे से ये लगा देंगे ताकि ये सूखे नहीं। जैसे हम इसको रेस्ट पे रखेंगे ना, तो इसके लिए हमें इस पे अच्छे से तेल लगाना है, ऑयल लगाना है। ये हमने लगा दिया है। अब हम एक कोई भी सूती कपड़ा लेंगे या गीला या सूखा जैसा भी आप रख सकते हैं। मैंने सूखा कपड़ा लिया है। इसको इसके ऊपर ढक के और प्लेट लगा दी। अब इसको ढक दो तीन घंटे के रेस्ट पे रखा था। अब हमने देखो ये निकाल लिया है, हमारा डो बिल्कुल तैयार है। ये फूल के अच्छे से तैयार हो गया था। अब हम थोड़ी सी देर इसको कम से कम दो मिनट के लिए और इसको अच्छे से गूँथेंगे, क्योंकि ये हमने रेस्ट पे रखा था इसलिए हमें इसको और गूँथना पड़ेगा। अब ये देखिए हमारा डो कितना मुलायम और अच्छा तैयार हो गया है। अब इसकी हमने एक लोई ले ली है, उसको अच्छे से गोल करेंगे। देखिए थोड़ा सा हम इस पर ऑयल लगाएँगे और इसको बेलेंगे। भटूरे को बेलते टाइम हमें इसको दो तीन बार ऐसे उठा उठा के बेलना है और फिर बाद में हमको करना है कि ये अपना चॉपिंग बोर्ड ही साइड में खिसकाना है। और अब ये देखिए हमारा तेल गरम हो गया और तेल हमारा गरम हो चुका है परफेक्ट। अब इसमें हम भटूरे डालेंगे। ये भटूरा, पहला भटूरा हम इसमें डाल रहे हैं। किनारे से डालना, बीच में से डालोगे तो तेल लग सकता है। ये देखिए हमारा भटूरा कितने अच्छे से फूल के एकदम तैयार हो गया है। ये देखिए कितना एकदम ब्राउन ब्राउन सा भूनना है हमें। और इसको जैसे किनारों से तेल डालते रहना, जैसे कि जितना तेल डालेंगे किनारों से तो ये अपने आप ही फूलता चला जाएगा। ये देखिए ये हमारा दूसरा भटूरा भी तैयार हो गया है। देखिए हमारे भटूरे कितने परफेक्ट एकदम फूले फूले भटूरे बन रहे हैं। ये देखिए हमारे भटूरे तैयार हैं। अब इनको छोलों के साथ हम सर्व कर सकते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना।